हाली में दिल्ली में राश्रवादी कॉंग्रिस पार्टी यानि एंसीपी की राश्य कारेकारिनी की बैठक हुई दो दिन चली इस मीटिंग में 10 सितंबर को शरत पवार को एगवार फिर पार्टी का अध्यक्ष चुना गया लेकिन मीटिंग के अगले दिन यानि 11 सितंबर को ऐसा वाक्य हुआ जिसके चलते कई तरह की अटकले शुरू हो गई महराश्य के पूर्फ डेप्यूटी सीम अजीट पवार एंसीपी अध्यक्ष शरत पवार के सामने से ही बीच बैठक में उठकर चले गए अजीट शरत पवार के भतीजे हैं बताय जा रहा है कि जयांत पार्टल को अजीट पवार से पहले बोलने का मौका मिला इसके बाद जब अजीट पवार को बुलाया गया तो वे स्टेज छोड़ कर चले गए इस घटना के बाद अटकले लगने लगी है कि अजीट पवार पार्टी के सीनियर नेताओं से नाराज चल रही है हाला कि अजीट ने बाद में सफाई दी कि वे बैठक में इसलिए नहीं बोले क्योंकि ये राश्रे इस्तर की मीटिंग थी पार्टी के सीनियर नेता प्रफुल पटेल ने स्टेज से घोशना की थी कि अजीट पवार शरत पवार की अंतिम टिपडी से पहले बोलेंगे लिकिन वे अपनी सीट से गायब थे बाद में प्रफुल पटेल ने बताया कि अजीट पवार वाश्रूम गए हैं और वे वापस आकर बोलेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ उदर इस पूरे घटना करम को शरत पवार चुपचाप स्टेज पर बैठे देखते रहे इस बीच एनसीपी के कारे करता अजीट पवार के समर्थन में नारे बाजी करने लगे एनसीपी सांसद और शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले अजीट पवार को समझाती भी नजर आई जब अजीद पवार वापस आये तो शरट पवार स्टेज से अपनी आखरी टिपणी कर रहे थे NCP प्रवक्ता सोनिया दुहन ने अजीद पवार के मीटिंग छोड़ कर जाने की रिपोर्ट्स को गलत बताया सोनिया ने इंडियान एक्स्प्रेस को बताया वाशूम से लौटने के बार मीडिया ने उनसे सवाल भी पूछा स्टेज पर वापस आने में उन्हें 7-8 मिनिट की देरी हुई लिकिन वे वापस आये थे अजीद पवार फिलहाल महाराश्र विधान सभा में विपक्ष के नेता है इसे पहले साल 2019 में अजीद पवार ने पार्टी से नाराजगी दिखाई थी महाराश्र विधान सभा चुनाव के बार शिफ सेना, NCP और कॉम्रेस गटवंदन बनाकर सरकार गठन की कोशिश में थे लेकिन उससे पहले ही देवेंदर फटनवीज ने मुख्यमंत्री पद की शपत ले ली सबको सर्प्राइस देते हुए 23 नवंबर 2019 की सुबा फटनवीज के साथ अजीद पवार डेप्यूटी सीम पद की शपत ले रहे थे अजीद पवार ने अपने साथ कई एंसीपी विधायकों के साथ होने का दावा किया था लेकिन ये सर्प्राइस सरकार सिर्फ असी घंटे ही चल पाई क्योंकि शरत पवार उन्हें वापस पार्टी के पक्ष में लाने में कामियाब रहे थे एंसीपी की राश्य कारेकारणी की बैठक दिल्ली में ऐसे समय में हुई है जब दूसरे विपक्षी दल बीजेपी के खिलाफ राश्य इस्तर पर एकजट होने की तयारी में लगे है 11 सितंबर को मीटिंग में शरत पवार ने एक बार फिर बीजेपी पर निशाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी धर्म को लाकर बिरोजगारी जैसे मुद्दों से युवाओं का ध्यान भटका रही है पवार ने कहा कार माक्स ने कहा था कि धर्म जनता के लिए अफीम की तरह है हमें केंदर सरकार की विभाजनकारी राजनीती को लेकर सचेत होना होगा जो धर्म और जाती के आधार पर की जा रही है शरतपवार ने मीटेंग में ये भी कहा कि विपक्षी दलों को एक जुट करना एंसीपी की प्राथमिक्ता होगी शरतपवार 1999 में एंसीपी के गठन के बाद से ही पार्टी प्रमुक है कॉंग्रेस से अलग होने के बाद पियेस अंगमा और तारिक अनवर के साथ मिलकर पार्टी बनाए थी शुक्रिया